हेलो दोस्तों नमश्कार आप देख रहे हैं हमारा चैनल लेक्टिकल प्रैक्टिकल फ्रेंड्स आज की जो वीडियो है CT टेस्टिंग के उपर है CT को टेस्ट कैसे करते हैं आपने CT को टेस्ट करते हुए लिए देखा होगा एंड इसके उपर जो रेटिंग लिखी होती है तो इसके बाड़े में तो मेरी पहली वीडिय Muss में देखी रखा होगा तो इसकी रेशो देख लेते हैं तो इसकी रेशो और 100 बटे 5, 100 बटे 5 इसकी जो ratio है, दोस्तों इसका मतलब है इसका जो input current है, input मतलब जो primary current है इसका, इसका primary current कहां से आएगा, ये जो hole दे रखा है, इसके अंदर से जो हमारी load वाली वायर निकलेगी, जैसे कोई हमने motor चला रखी है, तो motor की एक वायर है जो 3 phase की मोटर है, उसमें R, Y, B लगे हुए हैं, तो R phase, Y phase जा B phase, तीनों में से कोई भी हम एक वायर CT के अंदर से निकाल देंगे और motor को देंगे, तो जो motor का current है, तो वो हो गया CT का primary current, तो ये हो गया primary current, आगर वो 100 जाएगा, तो जो इसका secondary current है, ये दो terminal है, यहाँ पे होता है secondary current, तो वो 100 के उपर 5 जाएगा, ये इसकी ratio है दोस्तो, आगर 100 होगा, तो 5 जाएगा, इसके linear scale चलता जाएगा, डॉन, 20 होगा, current तो एक आएगा, ऐसे ऐसे दोस्तो इसका scale चलता जाएगा, तो इसका practical भी आपको test करके दखाते हैं, तो किस साब से चलता है वो current, तो ये मेरे पास test करने के transformer है, इसके उपर भी मैंने एक वीडियो बना रखी है, इसको कैसे बनाना है, उसको भी देख सकते हैं, तो ये इसका regulator लगा रखा है, ये एक्चुली multi tap transformer है, multi tap transformer, और ये इसकी primary जो है, voltage यहां से आ रही है, ये जो हमारे वेरियेक है, वेरियेक इसको control voltage दे रहा है, control voltage से हमारा जो है, control current हमें मिल रहा है, जो हम इसको देंगे, तो इसका जो हमारा current transformer है, ये वाला, जो current के source का transformer है, ये भी CT है, ये भी CT है, बट ये हमारा source है, जो हमारा current का source है, तो source की जो ये output ये देख रिखे हैं, ये एक मैंने CT के बीच में से निकालके, यहां MCB पे लग लगा रखी है, दूसरी वाली wire, जो है, MCB के दूसरी साइड लगा रखी है, इसमें voltage low है, और current high है, जैसे हम इसको on करेंगे, तो जो secondary winding है, जिसमें एक तो, इसमें भी primary winding और secondary winding है दोस्तों, जो first winding थी, उसमें हमने supply दे रखी है, वेरियेक से, ये हमारा वेरियेक है, और इ CT को, तो जैसे जैसे हम बढ़ाते जाएंगे, तो ये हमारा जो meter है, ये show करेगा, और इसके terminal देख सकते हैं, कि यहाँ पर इसके दो terminal है, तो इसके उपर भी इसका mention किया होता है, A1, A2, पर यहाँ पर अभी clear नहीं है meter पर, CT के उपर दोस्तों, CT पर जो terminal है, इसके winding की turn होत तो जैसे हम winding करते हैं, उसका जो first वाला सिरा होता है winding का, तो वो होता है S1, जो उसकी end turn हो जाती है, वो होती है S2, ये हमारी S2, तो इस तरह से ये CT के terminal है, दोनों मैंने यहाँ पर लगा दिये, अगर उल्टे लग जाते तो meter negative में काम करता, डाउन की तरफ जाता, अगर य अपकी तरफ scaling करेगा, हमें बताएगा, तो इस तरह से इसकी polarity है जो हम set कर सकते हैं, तो चलिए अभी इसे on करते हैं और test करते हैं, पहले मैं varia को बिल्कुल zero करता हूँ, ये मने zero कर दिया, तो अभी on करते हैं, power मैंने on कर दी, अभी वो zero है, mcb on है, जब मैं इसको off करू तो ये जो current off हो जाएगा, 1.3 आ रहा है ये देखिए, अभी off हो गया, on करते हैं से, अभी हमारा current है दोस्तो, जो देखिए 1.2 ampere है, जो CT का हमारा primary current है, इसे बोलेंगे CT का primary current, तो इसे बढ़ाएंगे देखिए, ये बढ़ाते जाएंगे, जैसे जैसे बढ़ाएंगे, हम हमारा जो मीटर है दोस्तो, ये मीटर शो करता रहेगा, ये देखिए, ये शो कर रहा है, ये हमारा digital मीटर है, इसमें भी ये देखिए current 48 शो कर रहा है, और 40 के पास वो शो कर रहा है, थोड़ा बहुत CT में, जो ये एक मीटरिंग CT होती है, दोस्तो एक पोटेक्शन की CT होत होती है, इसमें 5-10% प्लस माइनिस होती है, उपर नीचे शो करता है, तो ये देखिए, 60 पर 60 जा रहा है, ये देख सकते हैं आप, इधर मैंने 100 कर दिया, और इधर हमारा 98, ये देखिए, 98 CT का जो प्रैमरी करन्ट है, ये देखिए, ये CT का प्रैमरी करन्ट है, 96-98 आ रहा है, उधर मीटर में शो कर रहा है दोस्तो अब CT कैसे काम करती है, देख लीजिए, जो CT का में, 100 बटे 5 जो हमारी रेशो होती है, किस साब से काम करती है, ये जो लिखा हुआ था, 100 बटे 5 तो यहां पर देखिए, ये हमारा करन्ट है, यहां पर 100, मैंने 100 कर दिया पुरा, ये 100, तो ये इसकी प्रैमरी जो करन्ट है, इसका प्रैमरी वैंडिंग का करन्ट होगा दोस्तो, और अब देखते हैं, ये स्केंडरी वैंडिंग, ये देखिए, ये आ रहा है पांच, ये ये CT का Scandry current दोस्तों ये दोनों बारेों में सेम आएगा आप S1 S2 दोनों में ले सकते हैं ये देखिए ये दोनों बारेों में सेम आ रहा है तो ये दोस्तों CT का जो होता है ratio ये CT किस तरह से काम करती है तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा लाइक शेर कमेंट करना एंड थैंक्स फॉर वाचिंगे